हेलो व्यूअर, मैं निशात अहमद स्वागत करता हूं आपका अपना चैनल GS online पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Non Hindi के 50 मोस्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में, जो कि आपके लिए बहुत ही मोस्ट है। इस, इसलिए इस video को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। चलिए दोस्तों, बिना लेट किए हुए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, ईसा तू न गई मेरे मन से, यह निबंध किसकी रचना है? ईसा तू न गई मेरे मन से यह निबंध किसकी रचना है? तो ये रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है गौ सही हो जाएगा। दोस्तों, आपको एक नोट बतला देना चाहता हूं कि आपके जित-, एग्जाम जितने भी हुए हैं सभी का आंसर की करेक्ट मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है, आप वहां से जाकर आंसर मिला सकते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि आपने कितना आंसर सही लगाया है। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है, ईद के दिन अमीना क्यों उदास थी? तो ईद के दिन अमीना क्यों उदास थी? तो उसके पास अनाज नहीं था, इसलिए वो उदास थी। बाकी सारे लोग के पास अनाज था, वो लोग खुशी खुशी ईद के त्यौहार मना रहे थे और अमीना के पास जो है क्या था, अनाज नहीं था। और ये ईदगाह शीर्षक कहानी जो है उसी से लिया गया है। और ईदगाह जो है आपको पता है कि इन्होंने किसने लिखा, तो प्रेमचंद्र ने लिखा था। ईदगाह शीर्षक कहानी जो किसने लिखा है, तो प्रेमचंद्र ने, और ये उसी का कहानी का है। ईद के दिन अमीना क्यों उदास थी? तो अमीना के पास क्या था, अनाज नहीं था। ऐसे मैंने एक वीडियो पहले भी अपलोड कर रखा है कि कौन सी कहानी के लेखक कौन है, इसलिए उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसको ज़रूर देख लेंगे, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। अगला है तीन नंबर में, हामिद के पास कुल कितने पैसे हैं? तो हामिद के पास कुल तीन पैसे थे। कितने पैसे थे? तीन पैसे थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कर्मवीर की पहचान है। कर्मवीर की पहचान है साहसी होना। क्या होना? साहसी होना, इसलिए इसका चार का जो है ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है पांच नंबर में, सूर्योदय का संधि विच्छेद है। सूर्योदय का संधि विच्छेद, असल संधि विच्छेद जो होगा सूर्य जोड़ उदय, सूर्य जोड़ उदय यानी सूर्य का निकलना, इसलिए उसको बोलते हैं सूर्योदय, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ख जो है सही हो जाएगा। दोस्तों समय कम है, आप इसके बाद फिर मैं दो तीन वीडियो अपलोड करूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि उससे आपका रिवीजन और अच्छा से अच्छा हो जाएगा। अगला छह नंबर में है, व्यक्ति व्यक्ति की सफलता का आधार क्या है? व्यक्ति की सफलता का आधार क्या है? तो कर्म के प्रति निष्ठा रखना, कर्म के प्रति निष्ठा रखना, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सात नंबर में, बाल गोविंद भगत किसकी रचना है? बाल गोविंद भगत जो है राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आठ नंबर में, बाल गोविंद भगत किस धार्मिक पंथ से संबंधित रखते रखते थे? बाल गोविंद भगत किस धार्मिक पंथ से संबंधित रखते थे? तो एक कबीर थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है अमीना हामिद की, अमीना हामिद की डॉट, यानी अमीना जो थी वो हामिद की क्या थी? तो अमीना हामिद की दादी थी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है क सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दस नंबर में पर्वत शब्द का पर्याय है, पर्वत शब्द का पर्याय जो है भूधर होगा। क्या होगा? भूधर होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। दोस्तों ये हम लोगों की कोशिश है और आपकी मेहनत ही रंग लाएगी। आप video को दो बार तीन बार देखें और इससे आपका एग्जाम अच्छा से अच्छा चला जाएगा। चलिए दोस्तों ग्यारह नंबर में है नायक शब्द का सही संधि विच्छेद कौन सा है? नायक शब्द का सही संधि विच्छेद जो है ना जोड़ अक होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बारह नंबर में हामिद मेले से लाता है, हामिद मेले से लाता है, तो हामिद मेले से क्या लाता है? तो चिमटा लाता है। वो क्या लाता है? चिमटा लाता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेरह नंबर में बाल गोविंद भगत अपने इकलौते बेटे की मृत्यु पर क्या कर रहा था? बाल गोविंद भगत अपने इकलौते बेटे की मृत्यु पर क्या कर रहा था? तो वो भजन गा रहे थे। क्या कर रहे थे? भजन गा रहे थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा। दोस्तों इसके बाद मोस्ट इंपोर्टेंट पांच पांच सब्जेक्टिव और उसका आंसर मैं लाने वाला हूं, उसे भी आप देखना ना भूलें, उसको जरूर आप देखिएगा। अगला प्रश्न है चौदह नंबर में तू जिंदा है तू खाली स्थान, तू जिंदा है तू तो जिंदगी की जीत में यकीन कर, तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन कर, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है अक्ष किसके अंतर्गत है? अक्ष किसके अंतर्गत है? तो ये संयुक्त वर्ण है। अक्ष देखिए अक्ष में छ और क दोनों का मात्रा आता है और जिसमें दो वर्ण आज मात्रा आ जाए तो उसको क्या कहते हैं? संयुक्त वर्ण कहते हैं। अक्ष, अक्ष देखिए दो हर्फ इसमें निकल रहा है तो ये संयुक्त वर्ण में आ जाएगा। अगला प्रश्न है सोलह नंबर में बाल गोविंद भगत ने मृत्यु बेटे को आग किससे दिलाई? मृत्यु बेटे के आग किससे दिलाई? तो पुतोह से दिलाई। किससे? पुतोह से, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर में खेमा कहानी किस विषय पर लिखी गई है? तो खेमा कहानी बाल मजदूर की निरंतरता पर लिखी गई है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला अट्ठारह नंबर प्रश्न है कवि ने अपने दम से किसकी जिंता चाहता है? किसकी जिंता चाहता है? तो किसकी जिंता चाहता है? तो वतन की जिंता चाहता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर में बाल गोविंद भगत कबीर को साहस मानते थे, इसका क्या कारण हो सकता है? बाल गोविंद भगत कबीर को साहस मानते थे, इसका क्या कारण हो सकता है? तो वो कबीर को सत्य गुरु मानते थे। कबीर को क्या मानते थे? सच्चा और ईमानदार गुरु मानते थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर उन्नीस का जो है क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बीस नंबर में बाल गोविंद भगत किस प्रकार की रचना है? बाल गोविंद भगत किस प्रकार की रचना है? तो ये रेखा चित्र है। क्या है? रेखा चित्र है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है घ राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों इक्कीस नंबर में सरोज का सही संधि विच्छेद क्या है? तो देखिए सरोज का सही संधि विच्छेद जो है सरह जोड़ ज, सरह जोड़ ज विसर्ग के साथ, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है घ राइट हो जाएगा 21 का। अगला प्रश्न है 22 नंबर में इत्यादि शब्द का संधि विच्छेद क्या, ये लगभग लगभग एग्जाम आप देखेंगे उसमें ये प्रश्न पूछा गया, इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद। तो इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद जो है इति जोड़ आदि, इति जोड़ आदि, जो कि ऑप्शन नंबर कम है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है तेईस नंबर में यकीन का एक अर्थ है, तो यकीन का एक अर्थ पर्यायवाची शब्द यानी भरोसा भी होता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर घ राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर में हुंडू का जलप्रपात किसकी रचना है? बहुत अच्छा ये प्रश्न है, ये बहुत बार पूछा गया है। तो हुंडू का जलप्रपात किसकी रचना है? तो कामता प्रसाद सिंह, काम, कामता प्रसाद सिंह काम की रच ये, ये है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर घ राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर में हुंडू का जलप्रपात किस राज्य यानी प्रदेश में है? तो झारखंड में। कहां पर है? झारखंड में, इसलिए पच्चीस का जो ऑप्शन नंबर क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है छब्बीस नंबर में हुंडरू जलप्रपात किस लिए मशहूर है? हुंडरू जलप्रपात किस लिए मशहूर है? तो ये है चपलता के लिए मशहूर है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है नील गाय कौन सा समास है? नील गाय, नील गाय कौन सा समास है? तो ये तत्पुरुष समास है। कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ख जो है राइट हो जाएगा। अगला है अट्ठाईस नंबर में कर्मवीर की पहचान क्या है? कर्मवीर की पहचान जो है काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं, यानी कड़ी से कड़ी मेहनत कर कर वो सफलता को पाने की कोशिश करते हैं, उसे ही हम कर्मवीर कहते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, कर्पूरी ठाकुर का जन्म हुआ था, तो कर्पूरी ठाकुर का जन्म समस्तीपुर में हुआ था, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर क जो है राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीस नंबर में हामिद ईदगाह से क्या खरीद कर लाता है? ये प्रश्न दो बार आ गया है, मगर आप इसको याद रखें कि तो हामिद ईदगाह से चिमटा खरीद कर लाता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है इकतीस नंबर में कर्पूरी ठाकुर को दो बार बिहार के क्या बने थे वो? तो दो बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है घ राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बत्तीस नंबर में ठेस कहानी किसकी रचना है? ठेस कहानी तो ये है फनी विश्वनाथ रेणु की, फनी विश्वनाथ रेणु की, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर क जो है राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है तैंतीस नंबर प्रश्न जो है सिरचन किस काम का माहिर कारीगर था? सिरचन किस काम का माहिर कारीगर था? तो ये जो माहिर कारीगर था चिक का, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर में राधा कृष्ण कौन सा समास है? राधा कृष्ण ये द्वंद्व समास है। माता पिता, माता पिता, राधा कृष्ण, सीता, सीताराम, ये सब सब जो है कौन? द्वंद्व समास है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है घ राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है पैंतीस नंबर में बाल मजदूरी की समस्या को किस पार्ट में उभारा गया है? तो ये जो उभारा गया है खेमा में उभारा गया है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है छत्तीस नंबर में कर्मवीर का व्यक्तित्व कैसे निखरता है? कर्मवीर का व्यक्तित्व कैसे निखरता है? तो बाधाओं से जूझते हुए कर्मशील रहना, बाधाओं से यानी कितनी भी कठिनाई आए वो अपनी असल मंजिल की तरफ चलता रहे, उसी को कर्म व्यक्ति का क्या होता है, कैसे निखरता है, व्यक्तित्व निखरता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर क जो है राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर में खेमा किसके होटल में काम करता था? खेमा किसके होटल में काम करता था? तो ये कसारा के होटल में काम करता था, इसलिए सैंतीस का जो है ऑप्शन नंबर क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर में सिरचन को पान की बीड़ा किसने दिया था? सिरचन को पान की बीड़ा जो दिया था मानू ने दिया था, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर घ जो है राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनचालीस नंबर में नीलकंठ किस समास का उदाहरण है? नीलकंठ बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है क राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है चालीस नंबर में निम्नलिखित में कौन सा शब्द शुद्ध है? तो निम्नलिखित में जो शब्द है दोस्तों ग्रीष्म, दीर्घही से और आधा मूर्धन स और म, ठीक है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ख जो राइट हो जाएगा, ग्रीष्म होता है। अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर में बाल गोविंद भगत अपने खेत की कुल पैदावार किसे किसे किसको भेंट करते थे? तो ये किसको भेंट करते थे? कबीर पंथी मठ में भेंट करते थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर में बच्चों की दुआ प्रार्थना गीत किसकी रचना है? तो ये अल्लामा इकबाल की रचना है, लप्पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, तो ये इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बाल गोविंद भगत कार्तिक में गाते थे, क्या गाते थे? प्रभाती गाते थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर में बाल गोविंद भगत की उम्र थी साठ साल से ऊपर की उम्र थी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर चौवालीस का जो है ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है पैंतालीस नंबर में कर्मशिला, कर्मशिला विश्वविद्यालय के प्रथम आचार्य कुलपति कौन थे? प्रथम आचार्य कुलपति जो थे हरिभद्र थे। कौन थे? हरिभद्र थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है पैंतालीस का ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर में विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रथम आचार्य कुलपति कौन थे? विक्रमशिला विश्वविद्यालय के प्रथम आचार्य कुलपति जो थे हरिभद्र थे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर में व्युत्पत्ति के विचार से शब्द के कितने भेद होते हैं? तो व्युत्पत्ति के विचार से शब्द के चार भेद होते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है छियालीस का घ राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सैंतालीस नंबर में बेटे के क्रियाकर्म के बाद पतोह को कहाँ भेज दिया? पतोह को कहाँ भेज दिया? तो पतोह के भाई के घर भेज दिया था, इसलिए इस सैंतालीस का जो है ऑप्शन नंबर ख राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है अड़तालीस नंबर में खुशबू रचने वाले हाथ कैसी परिस्थितियों में रहते हैं? तो ये कूड़े करकट के ढेरों के बीच, कूड़े करकट के ढेरों के बीच, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उनचास नंबर में ब्राह्मण शब्द का सही स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? ब्राह्मण शब्द का सही स्त्रीलिंग रूप जो है ब्राह्मणी, ब्राह ब्राह्मानी, ब्राह्मानी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग राइट हो जाएगा, ब्राह्मानी। अगला प्रश्न है पचास नंबर में कलिंग महाराज की कन्या कौन थी? कलिंग महाराज की कन्या जो थी कौन थी? तो पद्मा थी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो है ग सही हो जाएगा। दोस्तों जो video का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है उसको भी आप देख लेंगे, वो आपको उस video में बतलाया गया है कि कौन सा कविता किसने लिखा, वो आपके लिए बहुत ही मोस्ट है। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसके बाद जब आपका एग्जाम हो जाएगा तो फिर मैं एक video लाना, लाने वाला हूं कि उसमें मैं आपको बतलाऊंगा कि आपका कितना नंबर आएगा तो आप कौन सा विषय से इंटर में चूज़ कर सकते हैं, यानी कौन सा विषय सब्जेक्ट आपके लिए अच्छा रहेगा। और भी एग्जाम के व्यू से कोई भी इंपॉर्टेंट जो बात होगी मैं अपने video पर हमेशा अपलोड करता रहता हूँ। इसलिए यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बगल में घंटी वाले आइकॉन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि जो भी video मैं डालूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी मेहनत और आप हमारी दुआ रंग लाए, आपका नंबर अच्छा से अच्छा आए, यही हमारी दुआ है।